आज मैं आपके लिए लेसुनिया पालक पनीर रेसिपी लेकर आए और यह बहुत ही टेस्टी रेसिपी है जो लोग लेसुन खाना पसंद करते हैं समय लिए उनको तो बहुत ही मजा आने वाला हो आप इसे एक वर ट्राई करेंगे आप इसे बार-बार बनाके जरूर और अगर आपको लेसुनिया पालक पनीर बनाना है तो चलिए मेरे साथ शुरूर की नमस्कास मैं प्रतिमा आप सब का स्वागत करती हूं अंगर्स कानल में लेसुनिया पालक पनीर बनाने के लिए सबसे पहले हमने 2 ती स्कून रेसिपी डाला है इसमें हम पनीर को आप पनीर को किसी भी आकार में काट सकते हैं आप बड़े पीसिज में काते हैं जाए आप इसे छोटे पीसिज में काते हैं पनीर अच्छे से प्राइब हो गया है अब इसको एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे इससे जाएदा अगर हम पणीर करते हैं तो पनीर जल सकता है और हमें जलाना चाज नहीं है बोल्डन कलरा आने तक ही तो प्राइब करना है हम इसमें पैन में डालेंगे आप ओयल कोई साभ इस्तिमाल कर सकते हैं। ओयल अच्छे से गरम हो गया है। इसमें हम डालेंगे पहले पिंच ओप हीन। फिर डालेंगे लैसुन आट-दस कलियों को बारिक बारिक चॉप कर लिया है। और लैसुन को हम पहीन आज पर त्राइ करेंगे। जाना भी नहीं है। अगर लैसुन जल जाता है तो उसकी कुछ भू अच्छी नहीं होती है। और अगर कच्छा रह जाए तो तेस्ट अच्छा नहीं रहता है। लैसुन में गोल्डन कलर आगया है। इसी समय हम दालेंगे एक प्याज जो हमने बारिक चॉप कर दाती है। प्याज हमने छोटी ही भी है। जादा बड़ी प्याज भी लिए है। और एक ही चद्रक का तुगड़ा है जो हमने ग्रेट कर लिया था। प्याज हमने दालेंगे यह टमाटर जो हमने पीस के रखे हैं। यह हमने चार टमाटर लिये थे मेडियम साइज के। अब न तमाटर को अच्छे सो गुनने देंगे। एक चोथा चमच हल्दी, एक चमच तमाट, एक चमच हनिया, पिसा हुआ, और एक चमच लालमिट्ष, एक चमच तमाटर घंच तमाटर तालेंगे गरब मसाला, भूद्षा एक चमच तमाटर को अच्छे तमाटर एक तमाटर आलेंगे गरब मसाला, ड्सालय मतैल चोड़ दिया अब हम इसी में ये पालग टालेंगे हम इसे ट cuatro पालग दा لया तक में होिस्ट पॉपमर्स बिखने अफाली किलों बालक है थीज बिखना ऐख अब भीशाएं तो Nomad Veni M communicator 2 मिच मेन अच्छा रह पालक अच्छे से हो गया है, और पालक ने आप देख सकती है तेल पी चोड़ दिया है या इसका मतल़ इसी है यह अच्छे से फूक होगी है अब इसमें एक कप पानी डालेंगे पालक पक लेंगे पालक ने देलेंगे कुबाल आचुका है अब हम गैस की प्रेम को कर देंगे और ये 2 टेबल स्पून हमने मलाई को फैट के रखा है और अच्छे से मिक्स कर देंगे क्रें अच्छे से मुष्चे से बहु जरूरी है अगर हमने नहीं करा तो मलाई फट जाएगी और आपके पालक पनीध का प्रेस्ट कर सब्सक्राइगा है और आपके बखस्ग कर दोल्ड़ा जाएगा ठ देख सकते क्पालक का गलर किता अच्छा हो गया है आपका पनीर प्राइब में निचेट और रुड़ आपको अच्छे, चलों प्राइब निचेट निचेट अच्छे करतें में काथ करके टोमलट दया घ्लिट पिंगे निचेट आपको के ते मत्याने प्राइब पामिण निचेंगे। अभी तयार नहीं हुआ है अभी हमारा ये पालकपनी तयार हुआ है अब हम इसमें एक इस्पेशिल तड़का लगाएंगे इसको तो रखतेते हैं साइड में एले के शğचिल तड़केशं にदोन leaking में अब हम इसमें डालेंगे 2 टीज स्कून देशी क 젊ine आप चाय तो बटर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं उच चाहे तो गी का भी इसनीमाल कर सकते हैं तक भी डाले से झालने से भेवन हमेशा बैलंस में रहते हैं इसमें डालेंगे बीगा, तो साबुत लाल में, कैस की फ्लेम को हम बिल्कुल दो कर देंगे, और डालेंगे लेसुन, ये चार पाच कली हमें लेसुन के लिए थी, लेसुन को गोल्डन कलर आने देंगे, ये देखिया, गोल्डन कलर आ चुका है, पर डाल देंगे, फिर हम ये लिजे लेसुनिया पालगपणी बिल्कुल रेडिये है और आप बेखने में आप को लगी रहा होगा है ये बहुत ही ट्सटी बना है आप इसे जरूर प्राइब कीजिएगा और अगर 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 मेरी रैसी पसंदा है तो प्लीज लाइक किजिए शब्सक्राइब किजि जिसे की मेरे नए वीडियो की नोटिफिकिशन आपको सबसे पहले मिल सकें प्ली शेयर भी कीजिएगा थेंक्यू